अज का जो यह वीडियो प्रेजिटेशन है यह Microsoft Certified Solution Expert के उपर है कि Microsoft की जो थर्ड सर्टिफिकेशन है सरवर 2012 को रिलेटेड वो उसको कैसे क्रेक किया जाए उसमें कौन-कौन से जो मॉडूल से वो कबर अप होते हैं कौन-कौन से स्लेबर्स जो है वो Microsoft के स्लेबर्स में जो EME technology specially बच्चों को क्लियर करवाने में helpful करती है तो आज हम जानते हैं कि उसको कैसे करेक करना है तो MCSC के दो एक्जाम होते हैं जैसे MCSA के दो एक्जाम होते हैं वैसी MCSC के भी दो एक्जाम होते हैं सब्सक्राइब करें करना है अगर उसको कुई एरर आजए तो कैसे अनदर डियसी की बोलेने वालोगा डाइप अड्रेस मेनेजमेंट को मेंटेन रखना वी पिन सॉलूशन बनाने यह निकी वर्च्व नेटवर्क बनाने फिर डिरेक्ट एक्सस सॉलूशन करने स्केलिबर रिमोर्ट नेटवर्क बनाना इंप्लिमेंट करना उस नेटवर्क प्रोडेक्शन सुलूशन को जब एरर आती है फॉरस्ट डोमेन क्रेट करना जीपी परमेशन देने उनको तेन एक्टिव डिरेक्ट की साइट की तपॉलोजिस को मैंटेन करना डिजाइन करना प्रांच और टेकिंग टेस्ट टिप्स करने जो सतर चार सो तेरा में एमी टेक्नोलोजीज है बच्चों को धरस अलॉट सॉफ फॉफ अन डस्ट बस इन सतर चार सो तेरा मैं इक चीज़ आपको क्लियर कर देना चाहता हूं कि जिनका मसी पी मसी एक्जाम क्लियर हो जाता है वही बच्ची है वही प्रोफेशनल्स एमसी एसी का एक्जाम देने के लिए एलिजीबल होते हैं देन सतर चार से चौदो में कौन-कौन सी चीज़े होती हैं डिजाइन करना सर्टिफिकेट इंफ्रस्रिक्चर को मॉनीटर करना स्ट्रेजिज अडिस्रेटिव मॉडल द्य एक चीज यहां रिखी का, MCSE is for the cloud. MCSE, MCP is a server but inside server you can manage a cloud. सो सत्तर चार से तेरह सत्तर चार से ज्यादा completely cloud case है, जिसमें हम server virtualization, business continuity, cluster fair over, high available network services, server roles, server storage, virtual guest, virtual host and virtualization network storages, all these concepts will be cleared in MCSE exams. और EME का खास रोल यह होता है कि आप इन सब चीज़ों में काफी जाधा proficiency आप gather करके अपने exam को clear कर सकते हैं. So our next slide is how to crack Microsoft certified solutions for exam. This is the most important part in the exam, क्योंकि जितने भी Microsoft और high exams होते हैं, वो PSN के पास है, PSN is authorized test center, जो आपके exam को conduct करवाता हैं और जिनके थूरू आप exam clear करते हैं. So अब हम देखिएंगे कि 74-73 में कौन-कौन से आपके जो topics हैं वो paper में आते हैं. The first is the plan and deployable server infrastructure, plan करना, किसी भी server infrastructure को उसे implement करना, इन तरह के questions जो हैं, वो 20-25% तक आपके question paper में जरूर आएंगे, जिनमें आपका cloud-based examples होती हैं. Then design and implementing network infrastructure services, आप उसे design करें, implement करें अपनी network infrastructure को, approximately 20-25 questions होते हैं वो आपके exam में present होते हैं, जिनमें आपको domain भी cover up होता है. फिर design करना, implement करना, network architecture services को, and this course, this particular area would be covered around 15-20 minutes, 20% and in this process, आप load balancing सीखोगे, server की. फिर design and implement करना, active directory infrastructures को, and उसे logically implement करना, इन सब का जो part है, वो 20-25 तक का cover up होता है. Then, the design and implementing an active directory infrastructure physically, पहले आपने logically देखा, फिर physically implement करना, इसका भी 20 से लेगे 25% ता part जो है, वो आपके exam में cover up होता है. So, अभी तक हम ने देखा कि 7,413 में कौन-कौन से topics जो है, वो exam में आते हैं, और कितने percent उनका वीटेज होता है. अब बात करते हम 7,414 की, यानि की server infrastructure की, इसमें ते manage करना, maintain करना server infrastructure को 25 से लेके 30% तक के वेटेज होती होती है questions की. Then, there is a plan करना, implement करना, high available enterprise infrastructure को, इसकी जो capacity होती है, वो 25 से लेके 30% तक ही, जो questions है, वो आपके exam में आते हैं, और आपको different spectrum, different infrastructure आपको मिलता है, exam पर रही है. फिर plan होता है, implement करना, server virtualization को, infrastructure को, इसकी भी weightage होती है, 25 से लेके 30% तक होती है, in this, आप VPN connections को implement करना, आप सीखते हैं, in EME technologies, design and implement करना, identify and access solutions को, in this topic, आपके 25 से, तकरीबन 20 से लेके 25 तक की weightage होती है questions, यानि कि, अगर मैं 20 questions लेके जाता हूं, तो 6 से लेके 7 तक, इन topics पे वो questions जो हते हैं, वो based होती है, so this is the way, कि आप इन topics के, अगर preparation कर लेके, definitely आप examiner होगा, थोड़ा time दीजिए, अपने time को maintain रखिये, जितना time आप professional को देते होता, time आप study को भी दीजिए, then notes बनाए, key notes prepare कीजिए, और मैं एक चीज़ बता दूँ, आप सब को, जो इस video को देखने देखेंगे और आगे share भी करेंगे, और EME Technologies को join भी करेंगे, there is no shortcut for the success, आपको long path लेना पड़ेगा, suitable path लेना पड़ेगा, तभी आप अपने exam को clear कर पाएंगे, study कीजिए, hard work, hard lab कीजिए, और उसे learn कीजिए, focus आपका बहुत जुरूरी किसी बीजिए को पाने के लिए, then you already get the success and thank you so much this videos के लिए, अगर आपको लगे कि ये video बहुत अच्छी है and you also get the success producing this video, please join the EME Technologies, we definitely build your career in different technologies, thank you so much, have a nice day, all the best.